कॉंग्रेस ते राज्य सभा सांसद दिपेंद्र सिंग हुड़ा कर नाल में पहुंचे आपको बता दे कि सरदार त्रलोचन सिंग के निवास्थान पर वह उनकी माता के निधन के उपरांद शोक संतप्त परिवार को सांत वना देने पहुंचे इस मौके पर दिपेंद्र हुड़ा द्वारा मीडिया को भी संबोधित किया जिसमें उन्होंने संत बाबा राम सिंग महराज द्वारा आत्मत्या के जाने पर गहरा अफसोस व्यक्त किया इस मामले में भारती जंता पार्टी की सरकार को दोशी ठहराते हुए कहा कि किसानों पर जो प्रहार सरकार द्वारा किये जा रहे हैं वह बेहच चंतनी हैं और बाबा जी किसानों की ऐसी दुर्गती को सहन नहीं कर सके इसलिए उन्होंने ऐसा कदम उठाया उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार को संत बाबा राम सिंग द्वारा उठाये गए इस कदम को देखते हुए तुरंत तीनों कृशी विरोधी कानून बापिस लेने चाहिए इस मौके पर उन्होंने भाजपा सरकार पर कड़े प्रहार किये उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार हमेशा किसान विरोधी रही है उन्होंने कहा कि इतनी सर्द रातों में किसान जो बोर्डर पर सर्दी में ठिठुर के बैठे हैं उनकी मांग को जल्द से जल्द पूरा करना चाहिए इस मौके पर उनके साथ कॉंग्रेस के नेता कार्य करता वैस अदस से मौजूद रहे राज्य सबसानिसर डिपेंदर उड़ा प्रेस से रूबरू होंगे सरदार तिलोटन सिंग के निवास पर उनकी माता जेनी दन पर शोक शंतब प्रिवार पुस्थांत वना देने पहुंते थे हाजी करना लाए हैं क्या वुष्ट बहाता है आज हम सबसे पहले सरदार तिलोटन जी के निवास थान पर पहुंचे हैं उनका एक बहुत बड़ा शिल्वाद उनका रहा यह प्रिवार उनके संस्कारों को आगे लेके जाए ऐसी हमारी भावनाए है दूसरी जो मौझूदा प्रिष्टितिया है आज हम सब मिलकर शद्हांजली देते हैं संत राम सिंग जी को जिनोंने एक आत्म बलिदान किया है हमारी मांग है और हर्याना से हर्याना में जैसे आप जानते है लोकसभा और राजसभा मिलाकर 14 सांसत बीजेपी के विपक्ष में अकेला सांसत तो एक हिकमात सांसत के रूप में यह आग मैं यह कहना चाहिए आप यह मांग करता हूं कि तुरंट सेशन बुलाए जाए जो शीत कालीन सेशन जो कैंसल किया गया है वो लोक तंतर पे ठेस पहुचाने की कारवाई की गई है कि प्रजात तंतर में विपक्ष की थोड़ी आवाज सुनने की थोड़ी गुंजाइश होनी चाहिए इनके बास तो प्रचंड भहुमत है पूरे देश में प्रचंड भहुता है हर्याना में भी 14 इनके सांसद है मगर एक कम से कम इतनी तो विपक्ष की आवाज सुनी जाने चाहिए इतनी गुंजाइश प्रजात अंतर में होनी चाहिए तो हम मांग करते हैं तुरंट छीत कालीन सेशन बुलाएं दूसरा हम मां किसान के साथ है किसान के हक में है और कौन अपनी कुर्सी के चिपका हुआ है और अपने जो कौन सत्ता सर्वोपरी मान के चल रहा है और कौन किसान को सर्वोपरी मान के चल रहा है ये बात स्पष्ट हो जाएगी हमारा मानना है इस सरकार जंता का विशास भी खो चुकी है ह ऽान साथ हर्याना की विदान सभाद का विश्वास बड़ी तेजी से सरकार खोऔ चुकी है। अल्गमत में हैं। इसलिए हम ये माझ करना है। देश के किसान के लिए, देश के किसान के संगर्स में ये बलिदान उन्हों pagan क्लोई ने दिया समय कश्ट में पीडा में कडाके की सर्दी में करोना के संक्रमंट में आसमान की छट के निचे रात और दिन यतीत करते हुए अपनी जान कुर्बान करी है इस आंदोलन में बलीदान दिया शादत दिये देश के किसान की लड़ाई में उन 21 के 21 किसानों को भी हम सद्धाइनी देते हैं आप समझ सकते हैं कि अब यह जो आंदोलन है उसने एक बड़ी नाजुक मोड पर पहुँच चुका है इस्तिती बहुत गंबीर बहुत गंबीर और बहुत संविधनशील हो चुकी है इन परिस्तितियों में मैं आग्रे करना चाहता हूँ देश के प्रधान मंत्री जी से आज कि वो आप प्रधान मंत्री जी आगे आएं और स्वेम हस्तक शेप करके किसानों की मांगों को मानते हुए समाधान दें क्योंकि छे-साथ राउंड बादचीत के मंत्रियों के लेवल की बादचीत हो चुकी है मगर कोई अभी तक स्थिती यूंकी यूंक कायम है ऐसे में देश के प्रधान मंत्री जी इससे दूर नहीं रह सकते वो अब समझें स्थिती गंबीरता को समझें समधन शीलता को समझ कि जो बलिदान हुआ है संत राम सिंग जी का उसकी उसके बाद जैसे मैंने कहा जो सिती ने जो मोड लिया है परिस्तितियों ने उस बात को समझें और प्रधान मंत्री जी आगे आए आज मैं यह कहना चाहता है हरियाना की सरकार देश में सबसे बड़ी किसान विरोधी सरकार के रूप में सामने आई है देश की सबसे बड़ी किसान विरोधी सरकार का चेहरा हरियाना के मुख्य मंत्री और तमाम मंत्री उप मुख्य मंत्री शांती प्रवे तरीके से जा रहे थे किसान पंजाब से सबसे बड़ी देश की किसान विरोधी शरकार के रूप में बेनकाब यह लोग हो गए हैं आने वाले समय जो है देश का प्रदेश का किसान और हर वर किसान से जुड़ा हुआ सर्क 20-30 से जादा किसान अंदोलन को चलते हो हो गए हैं और अभी तक ऐसा लग रहा है कि सरकार तीनों को वापस लेने के हग में बिल्कुल नहीं है और खबरे ऐसी भी आ रहे हैं कि सरकार कुछी समय में कई ऐसा बड़ा कदम उठा सकती है जिससे किसान अंदोलन को कदम किया तो मैंने बता दिया वो तो मैंने बाते हैं पर देच रहा हूं आपके प्रशन का वही जो है केवल सरकार को जिस दिन अपने सरकार जिद से पिछेट जाएगी उसी दिनी आंदोलन को अभी एक बहुत बड़ा गोड़ा ऐसी ही लेटेस को बरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंने बाद